तो आइए दोस्तों, बात करेंगे छत्तीसगढ़ की आज के दिन भर की ताज़ा खबर, ताज़ा अपडेट के बारे में। तो आज है 31 जुलाई 2020 शुक्रवार का दिन। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना दोस्तों, ताकि कोई भी खबर छूटने ना पाए। और वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि आपको छत्तीसगढ़ से जुड़े ताज़ा अपडेट डेली मिलते रहें। तो अभी एक बड़ी खबर निकल के आ रही है, 10 अगस्त को रूस करेगा कोरोना वैक्सीन का ऐलान, दुनिया भर की नजरें रूस पर। और आगे जानेंगे, प्रेमी से मिलने आई दो नाबालिग बहनों का ग्यारह लड़कों ने किया रेप। साथ ही बात करेंगे, अनिवार्य रूप से पाँच अगस्त को होगा गोबर विक्रेताओं का पहला भुगतान, मुख्य सचिव आरपी मंडल ने कलेक्टरों को दिए निर्देश। और आगे चीन से फैले कोरोना वायरस पर भी खबर देखेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट के सभी खबरों को फटाफट देखते हैं। तो आज की पहली बड़ी खबर है, 10 अगस्त को रूस करेगा कोरोना वैक्सीन का ऐलान। तो दिल्ली, पूरी दुनिया के लोग इस समय कोरोना वैक्सीन का इंतजार कर रहे हैं। इस बीच सबकी नजरें दुनिया की पहली कोरोना वैक्सीन की घोषणा पर टिकी हैं। रूस 10 अगस्त को इसका ऐलान करेगा। तो रूस ने दुनिया की पहली कोरोना वैक्सीन लॉन्च करने की पूरी तैयारी कर ली है। जहां दुनिया के कई देश कोरोना के खिलाफ जंग अपने अपने तरीके से लड़ रहे हैं, इसी बीच रूस 10 अगस्त तक दुनिया की पहली कोरोना वैक्सीन को मंजूरी दिलाने की कोशिश में जुट गया है। रूस ने इसको लेकर खास रणनीति तैयार की है। जानकारी के मुताबिक रूस इस दिन कोरोना वैक्सीन का ऐलान कर सकता है। रूस के सॉवरेन वेल्थ फंड के प्रमुख किरिल दिमित्रीव ने कहा कि यह एक विशेष क्षण है। गौरतलब है कि रूस का सॉवरेन वेल्थ फंड ही कोरोना वैक्सीन की फीडिंग कर रहा है। उन्होंने कहा कि रूस की इस खोज में अमेरिकियों को काफ़ी आश्चर्य हुआ है। रूस ने कोरोना वैक्सीन खोज खोज में भी पहले ही बाजी मार ली है। अब पूरी दुनिया की नज़रें 10 अगस्त पर टिक गई हैं। तो साथ ही आगे खबर है दोस्तों, सुविधा छत्तीसगढ़ में प्राथमिकता श्रेणी के एक और दो सदस्य वाले राशन कार्ड धारियों के लिए बड़ी घोषणा, मुफ्त में अगस्त का चावल देगी सरकार। तो प्रदेश में लॉकडाउन की वजह से उपजे आर्थिक संकट के बीच सरकार ने लोगों को राहत देने का फैसला लिया है। अब राज्य में प्राथमिकता श्रेणी के एक और दो सदस्य वाले राशन कार्ड धारियों को मुफ्त में चावल मिलेगा। अगस्त के महीने में दिया जाने वाला चावल के बदले रुपये नहीं लिए जाएंगे। इसे लेकर सरकार की तरफ से आदेश जारी किया गया है। कुछ दिन पहले हुई कैबिनेट बैठक में भी इस मुद्दे पर फैसला लिया गया था। आदेश में कहा गया था कि तीन और चार सदस्य वाले प्राथमिकता श्रेणी के राशन कार्ड धारियों से मासिक पात्रता के मुताबिक मिलने वाले 35 किलो चावल के बदले में सिर्फ पाँच पाँच रुपये देने होंगे। पाँच सदस्य वाले राशन कार्ड पर 35 किलो चावल का पंद्रह रुपये लिया जाएगा। आयुक्त खाद्य संचालनालय ने गुरुवार को यह आदेश जारी किए हैं। राज्य के सभी कलेक्टर को वितरण की मॉनिटरिंग करने को कहा गया है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे खबर है छत्तीसगढ़ अनलॉक टू का इकतीसवां दिन। तो मुख्यमंत्री ने कहा अनलॉक में बढ़ती लापरवाही से बढ़ा संक्रमण, लॉकडाउन गंभीरता से ले। लॉकडाउन के सात दिनों में बाईस सौ तीस मरीज, सोलह की मौत। तो छत्तीसगढ़ में बढ़ रहे कोरोना संक्रमण के बीच गुरुवार सुबह मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने जनता को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि अनलॉक में बरती गई लापरवाही से संक्रमण का खतरा बढ़ गया है, इसके चलते ही लॉकडाउन लगाना पड़ा है। आप लोग लॉकडाउन को गंभीरता से लें, नियमों का पालन नहीं करेंगे तो लॉकडाउन की स्थिति में भी बचा नहीं जा सकता। तो मुख्यमंत्री बघेल ने कहा छत्तीसगढ़ में कोरोना से रिकवरी की दर अच्छी है, मौतों का आंकड़ा भी अन्य राज्यों की अपेक्षा कम है, लेकिन ये हमारे लिए और आपके लिए गंभीरता से लेने का समय है। उन्होंने कहा स्वास्थ्यकर्मी, डॉक्टर, पुलिस सब आपके बचाव में लगे हैं, लेकिन आप ही नियमों का पालन नहीं करेंगे तो संक्रमण बढ़ेगा। उन्होंने कहा बकरीद और रक्षाबंधन का पर्व है, इसे अपने परिवार के साथ मनाएं, ये कोरोना से बचाव के लिए बेहद जरूरी है। आप अपना सामाजिक दायित्व निभाइए, इसके लिए भीड़ भाड़ से बचना होगा, मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग बनाएं, नियमों का पालन करेंगे तभी बच सकते हैं, नहीं तो स्थिति और भी ज़्यादा बिगड़ेगी। मुख्यमंत्री बघेल ने कहा, ऐसी जानकारी भी आई है कि सैंपल लेने जा रहे स्वास्थ्य कर्मियों को रोक लोग रोक रहे हैं, ये सब आपके लिए हैं, आप उनका सहयोग करें। उन्होंने कहा, प्रदेश में अभी पाँच हज़ार से अधिक सैंपलों की जांच हो रही है, इसे दस हज़ार तक बढ़ाने का लक्ष्य है। कोरोना से उपचार के लिए आठ क्षेत्रीय और बाईस जिला स्तरीय कोविड अस्पताल काम कर रहे हैं। अफसरों को ऑक्सीमीटर उपलब्ध कराने को कहा गया है। अब तक आठ हज़ार छः सौ संक्रमित, फिर भी सड़कों पर भीड़ और लापरवाही। छत्तीसगढ़ में कोरोना संक्रमण के मामले तेजी से बढ़े हैं। सरकार ने इसे देखते हुए छह अगस्त तक दो चरणों में लॉकडाउन लगाया है, फिर भी सड़कों पर लापरवाही की भीड़ है। इसके चलते पहले चरण यानी कि तेईस जुलाई से उनतीस जुलाई के बीच सात दिनों में संक्रमण के बाईस सौ तीस मामले सामने आए हैं, जबकि सोलह मरीजों की मौत हो चुकी है। तो साथ ही आगे खबर है दोस्तों, अनिवार्य रूप से पाँच अगस्त को होगा गोबर विक्रेताओं का पहला भुगतान। मुख्य सचिव आरपी मंडल ने कलेक्टरों को दिए निर्देश। तो रायपुर मुख्य सचिव आरपी मंडल ने यहाँ चीफ कार्यालय में गोधन योजना की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए समीक्षा करते हुए सभी जिला के कलेक्टरों को निर्देश दिए हैं कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के मंशानुसार गोबर बेचने वाले विक्रेताओं और अन्य हितग्राहियों को पंद्रह दिवस के भीतर अनिवार्य रूप से भुगतान सुनिश्चित किया जाए। उन्होंने हितग्राहियों को पाँच अगस्त का पहला भुगतान हर हालत में किए जाने के निर्देश दिए हैं। ऐसे सभी गोबर बेचने वाले जो एक अगस्त तक गोबर बेचेंगे उन सबके खात, बैंक खाता खोलने के निर्देश दिए गए हैं। सभी गौठान समितियों के खाते कोऑपरेटिव बैंक में अनिवार्य रूप से खोलने के भी निर्देश दिए गए हैं। तो बने रहिए दोस्तों, तो आगे बढ़ते हैं। तो गोल्ड प्राइस अपडेट, तो सोने चांदी की कीमतों में भारी तेजी, कारोबारी भी स्टॉक से कर रहे तौबा। तो रायपुर, सोने चांदी की कीमतों में आ रही तेजी के चलते इन दिनों बाजार में सोना बिल्कुल गायब सा होने लगा है। सराफा कारोबारियों भी इन दिनों ज़्यादा स्टॉक मंगाने से तौबा कर रहे हैं। तो बुधवार को सोना एक नए शिखर पर पहुंचते हुए चौवन हज़ार दो सौ पचास रुपये प्रति दस ग्राम और चांदी प्रति किलो पैंसठ हज़ार दो सौ रुपये हो गई है। कारोबारियों का कहना है कि वैसे जुलाई में सोने की मांग थोड़ी कमी आती है, लेकिन रक्षाबंधन के समय बाजार में मांग उठने लगती है। इस साल तो शादी सीजन के साथ ही रक्षाबंधन भी चला गया। अब कारोबारियों की पूरी उम्मीद नवरात्रि को लेकर ही है। रिटर्न न देने के मामले में सोना इस इस साल अव्वल स्थान पर रहा है। रायपुर सराफा एसोसिएशन के महामंत्री दीपचंद ने बताया कि कीमतों में अभी तेजी के ही संकेत बने हुए हैं। पाँच महीने में सोना ग्यारह हज़ार एक सौ रुपये महंगा हो गया और चांदी उन्नीस हज़ार आठ सौ रुपये उछल गई है। सोना उनतीस फरवरी को तिरालीस हज़ार चार सौ रुपये प्रति दस ग्राम और चांदी छियालीस हज़ार चार सौ रुपये प्रति किलो थी। बताया जा रहा है कि वायदा बाजार में सोने की डिमांड लगातार बढ़ती ही जा रही है। तो साथ ही आगे खबर है दोस्तों, पीएम किसान योजना एक अगस्त से आने लगेगी दो हज़ार रुपये की छठी किस्त। ऑनलाइन चेक करिए आपके अकाउंट में पैसा आएगा या नहीं। तो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों को हर साल तीन किस्त में छः हज़ार रुपये दिए जा रहे हैं। इस योजना के तहत लाभार्थियों को दो दो हज़ार रुपये की पाँच किस्त भी जारी की जा चुकी हैं। अब एक अगस्त से इसके तहत सरकार छठी किस्त भेजनी शुरू करेगी। दस करोड़ से ज़्यादा किसान इससे जुड़े हैं। तो अब तक इस स्कीम के जरिए दस करोड़ से ज़्यादा किसानों को जोड़ा जा चुका है। अब तक किसानों के खाते में उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास दशमलव आठ चार करोड़ रुपए की मदद भेजी जा चुकी है। अब तक किसानों को पाँच किस्त मिली है। क्या है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना? तो इस इस योजना के तहत छोटे और सीमांत किसानों को दो दो हज़ार रुपये की तीन किस्त साल में कुल छः हज़ार रुपये दी जाती हैं। योजना के पात्र लाभार्थी कॉमन सर्विस सेंटर सीएससी के जरिए भी अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। इसके अलावा स्थानीय पटवारी, राजस्व अधिकारी और योजना के लिए राज्य सरकार की ओर से नामित नोडल अधिकारी ही किसानों का रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। तो इसी बीच अगली बड़ी खबर है दोस्तों, छत्तीसगढ़ में कोरोना तो परिवार समेत विक्रम उसेंडी पीसीसीएफ चीफ के भाई मंत्रालय के तीन कर्मचारी समेत प्रदेश में तीन सौ चौदह नए मरीज, चार मौतें भी। तो प्रदेश में बुधवार को कोरोना के तीन सौ चौदह नए मरीज मिले हैं। इनमें सबसे ज़्यादा रायपुर में एक सौ पैंतीस संक्रमित पाए गए हैं। इनमें भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष विक्रम उसेंडी व उनके परिवार के चार सदस्य समेत प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष मोहन मरकाम के भाई, उनकी पत्नी, पीएसओ व कैंटीन कर्मचारी की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। हालाँकि मरकाम की रिपोर्ट निगेटिव आई है। मंत्रालय में सामान्य प्रशासन विभाग दो के तीन कर्मचारी भी संक्रमित हो गए हैं। इसी बीच राजधानी में सेंट्रल जेल परिसर स्थित सीआईएसएफ कैंप में भी कोरोना का केस आ गया है। यहाँ का एक प्रहरी संक्रमित हुआ है। प्रदेश में चार मरीजों की मौत हो गई है। इनमें एक दुर्ग व दूसरा मरीज बैकुंठपुर का है। नए केस के साथ प्रदेश में आठ हज़ार छः सौ दो मरीज हो गए हैं। एक्टिव केस दो हज़ार नौ सौ चौदह हैं। स्वस्थ होने के बाद विभिन्न अस्पतालों से एक सौ संतानवे मरीजों को छुट्टी दी गई। अभी तक पाँच हज़ार छः सौ छत्तीस मरीज स्वस्थ हो चुके हैं, जबकि उनचास मरीजों की मौत भी हो चुकी है। तो साथ ही आगे खबर है दोस्तों, बलौदाबाजार प्रेमी से मिलने गई दो नाबालिग बहनों का ग्यारह लड़कों ने रेप किया। पुलिस ने सभी आरोपियों को गिरफ्तार किया। तो जिले में दो नाबालिग सगी बहनों के रेप का मामला उजागर हुआ है। इस मामले में बीती रात पलारी थाने में शिकायत दर्ज करवाई गई। मामले में आरोपी सभी ग्यारह लड़कों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। इनमें एक नाबालिग भी शामिल है। वारदात करीब डेढ़ महीने पुरानी है। अपने प्रेमियों से मिलने निकली दो नाबालिग लड़कियों से इन युवकों ने दुष्कर्म किया था। जिन दो बहनों के साथ यह वारदात हुई, उनमें एक की उम्र सोलह व दूसरी की चौदह साल है। तो पहले से सारी प्लानिंग कर रखी थी। तो बुधवार की रात इस मामले में रिपोर्ट दर्ज की गई थी। पुलिस ने कुछ युवकों को रात में ही पकड़ लिया गया था। पुलिस के हाथ आए लड़कों ने सा, साथियों के बारे में बता दिया। गुरुवार सुबह सभी ग्यारह आरोपियों को पुलिस ने अलग अलग गांवों से पकड़ा। वारदात केसरा गांव में हुई थी। दोनों ही बहनें रात के वक्त अपने प्रेमियों से मिलने गई थी। आरोपियों को इस बात की खबर पहले से थी। सभी घात लगाए बैठे थे। बच्चियां जब अपने प्रेमियों से मिलकर लौट रहे थे तभी युवकों ने उन्हें दबोच लिया। इनके प्रेमियों की पिटाई की। बाद में एक एक कर सभी ने असली हरकत को अंजाम दिया। इस वजह से हुआ खुलासा। तो बच्चियां इस घटना के बाद पूरी तरह से डर गई थी। युवकों ने लड़कियों और उनके घर वालों को जान से मारने की धमकी दी थी। कुछ दिन तक वो इस परेशानी को दिल में दबाकर रहती रही। तभी आरोपियों ने में से एक ने दोबारा इनसे संपर्क किया। उसने कहा कि उसके पास पूरी घटना का वीडियो है। आरोपी वीडियो को वायरल करने की धमकी देने लगा। इस वजह से नाबालिग ने एक सौ इक्यासी महिला हेल्पलाइन पर शिकायत की, तब मामला थाने पहुंचा। तो इसी के साथ अगली खबर है दोस्तों, भारत में एक दिन में सर्वाधिक बावन हजार से ज़्यादा कोरोना मरीज, कुल आंकड़ा पंद्रह लाख तिरासी हजार के पार। तो नई दिल्ली, भारत में कोरोना वायरस की रफ्तार रुकने का नाम नहीं ले रहा है। देश में कोरोना के एक दिन में सबसे अधिक बावन हजार से ज़्यादा मरीज मिले। इस तरह कुल संक्रमितों की संख्या पंद्रह लाख तिरासी हजार के पार पहुँच गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले चौबीस घंटों में बावन हजार एक सौ।
नए मामले सामने आए हैं, जबकि सात सौ पचहत्तर लोगों की मौत हुई है। इसके बाद देश भर में कोरोना पॉजिटिव मामलों की कुल संख्या पंद्रह लाख तिरासी हज़ार सात सौ बयानवे हो गई है, जिनमें से पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार दो सौ बयालीस सक्रिय मामले हैं। इस महामारी से दस लाख बीस हज़ार पाँच सौ बयासी लोग ठीक हो चुके हैं। देश में अब तक चौंतीस हज़ार नौ सौ अड़सठ लोगों की मौत हो चुकी है। तो साथ ही आगे खबर है दोस्तों, इनकम टैक्स रिटर्न भरने में राहत, अब तीस सितंबर तक भर सकेंगे। दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस का आईटीआर पहले इसे इकतीस जुलाई तक दाखिल करना था। तो कोरोना काल में केंद्र सरकार ने करदाताओं को राहत देते हुए वित्त वर्ष दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस के लिए आयकर रिटर्न भरने की डेडलाइन को तीस सितंबर तक बढ़ा दिया है। इससे पहले इसकी आखिरी तारीख इकतीस जुलाई रखी गई थी। आयकर विभाग इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने इसकी जानकारी ट्वीट के जरिए दी। तीसरी बार बढ़ाई आखिरी तारीख। तो सीबीडीटी ने आयकर रिटर्न दाखिल करने की आखिरी तारीख तीसरी बार बढ़ाई है। वित्त वर्ष दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस के लिए इकतीस मार्च दो हज़ार बीस तक आईटीआर ने दाखिल करना था, तब इसे तीस जून तक बढ़ा गया था। फिर इसे बढ़ाकर इकतीस जुलाई आखिरी तारीख की गई थी, अब इसे बढ़ाकर तीस सितंबर 2020 कर दिया गया है। साथ ही आगे खबर है दोस्तों, मछुआ कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष निषाद ने किया पदभार ग्रहण। तो रायपुर छत्तीसगढ़ मछुआ कल्याण बोर्ड के नवनियुक्त अध्यक्ष एम आर निषाद ने रायपुर तेलीबांधा स्थित उप संचालक कार्यालय मछली पालन कार्यालय के सभा कक्ष में आयोजित एक संक्षिप्त कार्यक्रम में अपना पदभार ग्रहण किया। नवनियुक्त अध्यक्ष निषाद ने कहा कि छत्तीसगढ़ मछुआ कल्याण बोर्ड के मत माध्यम से मत्स्य व्यवसाय से जुड़े लोगों के हित में कार्य प्राथमिकता से किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि मछुआ समुदाय के साथ समाज के अन्य वर्गों के लोग जो मत्स्य पालन व्यवसाय से जुड़े हैं, उन्हें मछली पालन विभाग की योजनाओं एवं कार्यक्रम से लाभान्वित करेंगे करने के साथ ही उनके जीवन स्तर को बेहतर बनाने के लिए मछुआ कल्याण बोर्ड कार्य करेगा। उन्होंने मछुआरों के।